camera angles क्या होते हैं? अब पिछली दो वीडियो से हमें ये तो पता चल गया कि कैमरा में क्या सेटिंग्स हमें चेंज करनी है जिसकी वजह से हमारी वीडियोस अच्छी आ सके। बट जो हमारा कैमरा है उसको किस एंगल पे रखे, कितनी हाइट पे रखे, किस डायरेक्शन में रखे जिसकी वजह से हमारा शॉट जो है अच्छा आ सके, ये कैसे पॉसिबल होगा? अब देखो, वीडियो आप चाहे मोबाइल से शूट करो या कैमरा से, दोनों में जो camera angles होंगे वो एक ही तरीके से किए जाएंगे। अब कैमरा हमारा कितनी डायरेक्शन में होगा इससे पहले हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कैमरा में कितना हमारा फ्रेम आएगा। अब वो फ्रेम हमारा कितना वाइड होगा या फिर कितना नैरो होगा ये हमारे शॉट के ऊपर डिपेंड करता है। अब शॉट कितना वाइड एंगल लेना है या फिर कितना नैरो लेना है, इसके लिए एक बड़ा ही सिंपल सा रूल है। जितना ज़्यादा वाइड एंगल आप जाएंगे, जितना वाइड आप शॉट लेना चाहेंगे, वो शॉट हमेशा किसी भी चीज़ को इस्टेब्लिश करने के लिए या फिर किसी भी चीज़ को रिवील करने के लिए दिखाए जाते हैं। मतलब कि आपने भी शायद कभी नोटिस करा हो या फिर कभी भी आपकी जब वीडियो की ओपनिंग शॉट होती है वो हमेशा एक वाइड एंगल में होनी चाहिए ताकि आपकी ऑडियंस के माइंड में ये चीज़ आ सके कि ये जो सीन आप दिखाना चाह रहे हैं ये कहाँ पे प्लेस करता है। मतलब कि अगर आप जैसे किचन की एक वीडियो बना रहे हो तो पूरा किचन एटलीस्ट एक बार नजर आना चाहिए, या फिर बेडरूम के अंदर है तो एक बार पूरा बेडरूम दिखाया जाए, या फिर वो घर दिखाया जाए, या फिर वो ड्रोन शॉट है तो कहीं ऊपर से ड्रोन शॉट दिखाया जाए कि किस एरिया में किस जगह पे ये वीडियो हमारी प्लेस करती है। मतलब कि जो वाइड एंगल शॉट्स है वो हमेशा किसी ओपनिंग के लिए या किसी क्लाइमेक्स के लिए यूज किए जाएंगे। ओपनिंग जैसे कि अगर आपकी वीडियो की शुरुआत हो रही है, आपका किचन का सीन है तो पूरा किचन एटलीस्ट एक बार दिखाया जाए। अगर दिल्ली शहर में आपकी वीडियो प्लेस करती है तो दिल्ली का एक शॉट जैसे दिखाया जाए, एक वाइड एंगल शॉट। वहीं पे वाइड एंगल हमारे क्लाइमेक्स के लिए भी यूज किया जाता है कि हीरो को मार रहे हैं, गुंडे मार रहे हैं काफी सारे आगे, और एक ही दम से हमारा पूरा गांव इकट्ठा हो गया। वहां पे भी देखो हमारी लोकेशन जो एस्टेब्लिश हो रही है कि देखो पूरा गांव ही इकट्ठा हो गया, तो गांव के इतने सारे लोगों के लिए एक वाइड एंगल शॉट तो दिखाना ही चाहिए। तो जब तक आप कोई भी एक सीन इस्टेब्लिश नहीं कर रहे या फिर किसी तरीके की ओपनिंग नहीं है या किसी तरीके का कोई बहुत बड़ा क्लाइमेक्स नहीं है, तब तक आपको वाइड एंगल शॉट मेरे हिसाब से यूज नहीं करने चाहिए। ऑफ कोर्स ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपको ऐसा ही करना पड़ेगा, ये सिर्फ मूवीज के मैं बता रहा हूँ कि किस तरीके से मूवीज में वाइड एंगल या नैरो शॉट्स लिए जाते हैं। ऑफ कोर्स आप किसी भी तरीके का अपनी क्रिएटिविटी के साथ आप शॉट ले सकते हैं। That's the fun part of being an artist कि आप रूल्स जो है तोड़ने के लिए ही बने हैं। तो अब बात करते हैं camera angles की। सबसे पहले हमारा कैमरा एंगल वही एक्सट्रीम वाइड एंगल। जब किसी शहर की, किसी जगह की, कहीं की लोकेशन आप एस्टेब्लिश करते हो तो एक फुल वाइड एंगल हमें दिखाना चाहिए। जैसे कि ढिंडोरा वेब सीरीज आपने देखी हो तो वो दिल्ली शहर में प्लेस करती है, तो वहीं पे दिल्ली का एक ड्रोन शॉट उन्होंने दिखाया। या फिर आपकी वीडियो घर के अंदर प्लेस करती है तो आप घर का बाहर से एक बहुत वाइड एंगल में शॉट दिखा सकते हो कि यहाँ पे हमारा घर है। कोई किचन का सीन है तो किचन की पूरे एक शॉट दिखा दिया, चाहे दो सेकंड का ही दिखाओ, लेकिन एक वाइड एंगल शॉट से एटलीस्ट ऑडियंस को पता चले कि आपकी वीडियो कहाँ प्लेस करती है।
दूसरा हमारा शॉट है मिड बॉडी शॉट। इस मिड बॉडी शॉट में आपकी ऑलमोस्ट पूरी वीडियो शूट करी जाती है। अब मोस्टली लोगों के पास महंगे महंगे कैमरा या लेंसेज तो होते नहीं कि वो अलग-अलग डायरेक्शन में अलग-अलग तरीके से शूट कर सके। तो जो मिड बॉडी शॉट है ये मोस्टली आपकी 90% यूट्यूब वीडियो या कोई भी आप वीडियो शूट कर रहे हो तो वो मिड बॉडी शॉट में आपकी की जाएगी। अब मिड बॉडी होता है आपकी कमर तक, कमर से नीचे नहीं, कमर से ऊपर नहीं, मिड बॉडी यानी कि आपकी कमर से हल्का सा नीचे तक, जहां तक आपकी टी शर्ट आ रही है। अब इन तरीके के शॉट्स में हमारे कैरेक्टर के डायलॉग भी समझ आते हैं, हमारा जो मेन कैरेक्टर है वो भी नजर आता है, बैकग्राउंड में क्या हो रहा है वो भी नजर आता है, तीन चार बंदों का अलग-अलग रिएक्शन है तो वो सभी इसी तरीके के मिड बॉडी शॉट्स में हमें नजर आ जाता है। अब जैसे दो बंदे आपस में बात कर रहे हैं, उनमें से एक बंदा बोल रहा है, दूसरा सर हिला रहा है, तो जो वो सर हिला रहा है और जो दूसरा बंदा डायलॉग बोल रहा है उसके कंधे से शॉट हमारा मिड बॉडी के अंदर ही आ जाते हैं। अब अगला है, जैसे अगर आप किसी चलते हुए इंसान का सीन लेना चाह रहे हैं जिसमें वो चलते हुए बात करते हुए आ रहा है, तो आप मिड बॉडी से थोड़ा सा पीछे की तरफ यानी कि आपका जो घुटने तक का एरिया है यहाँ तक का आपका चलते हुए का सीन आप बड़े प्यार से शूट कर सकते हैं। अब काफी लोग सोचेंगे कि पूरा शॉट क्यों नहीं दिखा सकते हम, पूरा भी एक्चुअल में आप दिखा सकते हो, लेकिन जितना ज्यादा दूर आपका कैरेक्टर आपके कैमरा से जाएगा उतना कम फोकस आपके कैरेक्टर पे होता जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो में फोकस जो है कैरेक्टर के ऊपर रहे, तो कैरेक्टर और कैमरा के बीच का डिस्टेंस इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि पूरा कैरेक्टर आ रहा है, साथ में लोकेशन भी बहुत सारी आ रही है। अब जैसे आपका चलते हुए का एक शॉट है जिसमें आपको लोकेशन भी दिखानी है, तो आप दो सेकंड का एक एक्सट्रीम वाइड एंगल शॉट दिखा सकते हो जहाँ पे हमारा कैरेक्टर मार्केट के बीच में है, जहाँ पे वो चल रहा है। अब लेकिन वहीं पे तुरंत हमारा दो सेकंड के बाद ही मिड बॉडी शॉट आ जाएगा। हमने मार्केट दिखा दिया है ऑडियंस को, अब हमें कैरेक्टर के ऊपर फोकस डालना है। तो कैरेक्टर के ऊपर फोकस हम रखने के लिए हम क्या करेंगे, मिड बॉडी शॉट का यूज करेंगे। अब अगर आप हॉरर वीडियो भी शूट कर रहे हो या फिर रात के समय कोई सीन शूट कर रहे हो जिसमें डरावना सा कुछ पार्ट है, तो वही एक बार आपने एक्सट्रीम वाइड दिखाया ताकि आपकी ऑडियंस को पता चले कि हाँ अंधेरा है, रात का सीन है और कैरेक्टर जो है हमारा अकेला है, इसलिए वो डर रहा है। तो दो चार सेकंड का ही आपको वाइड एंगल शॉट लेना है, उसके बाद फिर आप वापस से आ जाएंगे हमारे क्लोजअप या मिड बॉडी शॉट की तरफ, ताकि हमारे कैरेक्टर की जो एक्सप्रेशन है कि वो डर रहा है, घबरा रहा है, वो सारी चीजें एकदम क्लियर नजर आ सके। फिर अगला आता है हमारा close up shot. Close up shot हमारा मिड बॉडी शॉट से थोड़ा ज्यादा होता है कि हमारी चेस्ट तक की तरफ आता है हमारा क्लोजअप शॉट। ये शॉट अब जैसे जैसे आपकी वीडियो में इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपका कैमरा हमारे कैरेक्टर के पास आता जाएगा। अब ये तीन शॉट हुए हमारे फ्रेमिंग के कि जितना ज़्यादा वाइड होगा उतनी कम इंटेंसिटी होगी, जितना ज़्यादा पास आएगा कैमरा उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। और नॉर्मल मिड बॉडी शॉट होंगे हमारी नॉर्मल वीडियो के लिए कि चल रहा है, आ रहा है, इधर खड़ा है, बात कर रहा है, वह सब हमारा mid body shot. Wide angle हमारा सिर्फ ओपनिंग और एंडिंग के लिए होगा कि लोकेशन एस्टेब्लिश हुई या फिर हमारा कोई क्लाइमैक्स आया, बाकी हमारा मिड बॉडी शॉट में होगा। और जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ेगी आपकी वीडियो के अंदर वैसे वैसे आपका क्लोजअप भी बढ़ता जाएगा। अब ये तो बात हुई हमारी कि कितनी दूर हमारा कैमरा होना चाहिए। अब कैमरा हमारा किस डायरेक्शन में होना चाहिए, किस एंगल पे होना चाहिए, कैमरा नीचे की तरफ होना चाहिए, ऊपर की तरफ होना चाहिए, टेढ़ा होना चाहिए या फिर कैसा होना चाहिए। कैमरा के भी देखो आप कैसे भी किसी भी डायरेक्शन में एक्चुअल में रख सकते हो, लेकिन जनरली देखा जाए तो तीन तरीके से हमारे कैमरा एंगल को यूज किया जाता है।
या तो ऊपर की तरफ से हमारे कैरेक्टर पे नीचे आएगा, या फिर नीचे की तरफ से हमारे कैरेक्टर के ऊपर पड़ेगा, या फिर हमारा कैरेक्टर के सामने होगा। अब जो हमारा camera angle बिल्कुल सामने होता है वो हमारा सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है नॉर्मल लुकिंग वीडियो के लिए। नॉर्मल लुकिंग से मेरा मतलब है कि जब तक आपके कैरेक्टर में या फिर जब तक आपके सीन में कोई ऐसा पावरफुल बंदा या कोई विलन नहीं है, ये सिर्फ दो दोस्त आपस में बात कर रहे हैं, तब तक आपकी वीडियो में camera angle सीधा ही रहेगा, ऐसा ऊपर नीचे करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो दोनों लोग हैं वो इक्वल पावर वाले हमारे कैरेक्टर हैं। अगर तो आप मिड बॉडी शॉट ले रहे हैं, जैसे आपके दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, तो काफ़ी लोग उसमें क्या गलती करते हैं कि हमारे आई लेवल से कैमरा मैच करने की ट्राई करते हैं। अब मिड बॉडी शॉट हम ले रहे हैं जिसमें आई लेवल से अगर हम मैच करेंगे तो हमारा जो कैमरा है हमारे सर से ऊपर का बहुत सारा स्पेस वो कवर करेगा कैमरा के अंदर, जो कि ब्लैंक स्पेस होता है हमारी वीडियो में, वो अच्छा नहीं लगता। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, जब भी आप मिड बॉडी शॉट ले रहे हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो आपका कैमरा है वो हमारी आंखों से नीचे की तरफ हमारे चेस्ट के लेवल पे हो। आपको सिर्फ एक चीज़ ध्यान में रखनी है अपने कैमरा के एंगल को डिसाइड करने में कि कितनी दूर पे जब आपका लेंस होगा आपके कैमरा का या फिर आपके मोबाइल का, तो वो किस एंगल पे हमारा होगा। अब मान लो कि ये कैरेक्टर हमारा खड़ा है सामने और जितनी दूर ये कैमरा जाता जाएगा उतना ही नीचे का एंगल इस कैमरा का होता जाएगा। जैसे जैसे कैमरा कैरेक्टर के पास आ रहा है, जैसे जैसे जितना जितना क्लोजअप बढ़ता जा रहा है, उतना ही ज़्यादा ऊपर हमारा कैमरा होता जाएगा। ये कुछ इस तरीके की एक ट्रायंगल बनेगी जो आपको ध्यान रखनी चाहिए अपनी वीडियोस के लिए कि जितनी दूर आपका कैमरा जाता जाएगा उतना ही हमारा camera angle नीचे होता जाएगा। जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ रही है वैसे वैसे हमारा camera angle भी ऊपर की तरफ हमारी आई लाइन से मैच करता हुआ आता जाएगा। अब यहाँ पे ये ट्रायंगल I hope समझ आई हो कि कैमरा जितनी दूर जाएगा आपके कैरेक्टर से उतना ज़्यादा आपके चेस्ट लेवल पे होता जाएगा और जितना जितना पास आता जाएगा कैमरा उतना ज़्यादा आपके आई लेवल पे होता जाएगा। अब यहाँ पे आपको चेस्ट लेवल से नीचे सिर्फ तभी जाना है, उसी केस में जाना है जब आपकी या तो हीरो की एंट्री हो रही हो या विलन की एंट्री हो रही हो या फिर किसी भी पावरफुल कैरेक्टर की एंट्री हो रही हो। अब जैसे यहाँ पे लगान मूवी के अंदर आप देखेंगे कि एक गांव है पूरा परेशान है, सारे नीचे बैठे हुए हैं, वहीं पे हमारे अंग्रेज की एंट्री होती है, वो camera angle आप देखेंगे कि नीचे से आया क्योंकि वो कैरेक्टर उस समय बहुत ज़्यादा पावर में है। तो यहाँ पे आप जैसे देखेंगे, नोट करेंगे कि camera angle कैसे नीचे की तरफ से लिया हुआ है अंग्रेज की एंट्री के लिए। सेम इसका अपोजिट आपको रखना है जब आपका कैरेक्टर आपको कमजोर दिखाना हो। अब जैसे लगान मूवी के अंदर ही हमारे गांव वाले इस समय काफी ज्यादा लाचार है, मजबूर हैं, तो उनके ऊपर camera angle हमारा ऊपर की तरफ से रखा गया क्योंकि वो काफी ज्यादा कमजोर कैरेक्टर हैं इस समय। एक बार अगर रिकैप करें इस एपिसोड का तो बेसिकली जो वाइड एंगल होंगे वो आपकी लोकेशन स्टैब्लिश करने के लिए या फिर किसी क्लाइमैक्स के लिए। दूसरा, मिड बॉडी शॉट में आपकी 90% वीडियो बनेगी जहां आपके चलते हुए का, बात करते हुए का सीन होगा। तीसरा, आपका क्लोजअप में आएगा जैसे जैसे आपकी वीडियो में इंटेंसिटी बढ़ेगी। उसके साथ साथ जितना आपका camera angle दूर जाएगा उतना ही आपका चेस्ट लेवल से वो होना चाहिए मैच, उसकी हाइट। जितना जितना पास आता जाएगा उतनी ज़्यादा हमारी आई लेवल से camera angle मैच होनी चाहिए। उसके बाद अगर हमारा करेक्टर पावरफुल है तो उसकी एंट्री दिखाई जाएगी नीचे की तरफ से, camera angle हमारा नीचे।
वहीं पे अगर करेक्टर हमारा कमजोर है तो उसकी एंट्री या फिर उसका शॉट दिखाया जाएगा ऊपर की तरफ से। I hope आपके सारे camera angles के जो डाउट्स है वो क्लियर हो चुके हो। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे कि अगर आप कमरे के अंदर शूट करते हैं वीडियो जहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर हम नहीं कर सकते क्योंकि स्पेस नहीं है, तो कैसे वहाँ पे हम कैमरा के अंदर डेप्थ डाल के आपकी वीडियो के फ्रेम को अच्छा बना सकते हैं।